वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to state pcs preparation by studyforcivilservices। Geography का सेशन हमने स्टार्ट किया हुआ था, उसमें हमने लास्ट लेक्चर में सेस्मिक वेव्स के बारे में पढ़ाई की थी, ठीक है। पढ़ा था कि वो कितने तरीके के होते हैं, उनके क्या-क्या फंक्शंस हैं, ठीक है। सेस्मिक वेव्स आज हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं पहले। तो वो होते क्या हैं, सेस्मिक वेव्स क्या होते हैं, वो भूकंपीय तरंगे होती हैं। जब आपका earthquake आता है या कोई भी वोल्केनिक इरप्शन होता है, ठीक है, तो उसमें जो एनर्जी रिलीज होती है उसको हम बोलते हैं क्या, उसको हम बोलते हैं इलास्टिक एनर्जी, ठीक है। बाकी आपका जो वेव्स उस समय जो बाहर आती हैं उसके प्रेशर और डेंसिटी, डेंसिटी की वजह से, उसको हम क्या बोलते हैं, सेस्मिक वेव्स बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे प-, पहले मैंने पढ़-, पढ़ाया भी है, देखिए कल के सेशन में कि उन, जो एनर्जी निकलती है उसको हम बोलते हैं इलास्टिक एनर्जी, और उसी तरीके से जो वेव्स निकलती हैं, जो तरंगे निकलती हैं, उनको बोलते हैं सेस्मिक वेव्स, ठीक है। आज हम आगे का सेशन स्टार्ट करते हैं। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबसे पहला है देखिए जो है सेस्मिक वेव्स। सेस्मिक वेव्स में तीन पार्ट के मैंने पढ़ाए थे आपको। प्राइमरी है जिसे हम लॉन्जिट्यूडनल वेव्स भी बोलते हैं, ये इन्हें पी वेव्स भी कहते हैं। ये क्या लॉन्जिट्यूडनल वेव्स होते हैं और ये साउंड वेव की तरह जो है, अ, ऑपरेट करते हैं, और ये क्या ये फास्टेस्ट है, ठीक है, ये फास्टेस्ट है तीनों वेव्स में। फिर आपके सेकंड आ जाता है ट्रांसवर्स या सेकेंडरी वेव्स, इनको एस वेव्स भी बोलते हैं। ये लाइट वेव्स की तरह ट्रैवल करते हैं और क्या होता है ना, ये लिक्विड मीडियम में ना डिसअपियर हो जाती है, केवल सॉलिड मीडियम में ही ट्रैवल कर सकते हैं, और ये हमारे अर्थ के कोर में से पास नहीं होते। इस वजह से हमने एस्टिमेशन क्या लगाया है, ये ट्रांसफर या सेकेंडरी वेव्स जो है वो लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है, इसीलिए शायद जो है ये अर्थ के कोर को पास नहीं कर पाते हैं। ये केवल इनका स्पीड क्या होता है, 40% लोअर होता है प्राइमरी वेव से। थर्ड आपका आ जाता है सरफेस वेव्स, जिनको हम एल वेव्स भी बोलते हैं। ये upper part of the earth को केवल अफेक्ट करते हैं, बट ये इनकी स्पीड उतनी स्लो नहीं होती है, थोड़े धीमे धीमे ही रीच कर पाते हैं अपने लोकेशन पे, पर, पर इनका इफेक्ट ना सबसे गंदा होता है, मोस्ट डिवास्टेटिंग इफेक्ट होता है सरफेस वेव्स का, ठीक है। तो ये थी आपकी ब्रीफ जो है सेस्मिक वेव्स के बारे में ब्रीफ जानकारी। अब एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है कि इन वेव्स को मेजर करने के लिए, इनकी इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल होता है, the sensitive instrument by which the intensity of seismic waves is measured, उसको क्या बोलते हैं, सिस्मोग्राफ बोलते हैं, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं, सिस्मोग्राफ, ठीक।
It has three scales. इस सिस्मोग्राफ के तीन स्केल हैं, ठीक है। पहला है रोजी फोरेल स्केल, फिर तीसरा है मर्कैली स्केल और दूसरा है मर्कैली स्केल, तीसरा है रिचर्ड स्केल। आपका ना कई बार एग्जामिनेशन में पूछ भी लेता है कि earthquake को मेजर करने के लिए इनमें से कौन सा स्केल का यूज़ किया जाता है, उसमें से आपको कोई भी एक उठा के पूछ लेगा। वैसे तो रिचर स्केल बहुत फेमस है, रिचर स्केल ही कई बार पूछा गया है, बट आपको रोजी फोरेल और मर्कैली और रिचर तीनों ही याद रखने हैं, ठीक है। रोजी फोरेल कब यूज़ होता है? जब इंटेंसिटी या स्केल मेजर करता है बिटवीन वन टू इलेवन यूनिट्स, ठीक। मर्कैली ये बारह यूनिट तक करता है। रिचर जो है intensity from zero to nine and each next unit on Richter scale has an intensity ten times greater than the previous unit, ठीक है। ये कब इंटेंसिटी मेजर करता है? ज़ीरो से नाइन यूनिट के तक की, और ये क्या है, दस टाइम बड़ा होता है प्रीवियस यूनिट के, ठीक है। ये हो गया आपका रिचर स्केल का। वैसे क्या है कि earthquake distribution in the world is related to those areas which are relatively weak and locally geologically unstable. क्या होता है, earthquake distribution in the world is related to those areas, उन एरियाज से आपका earthquake डिस्ट्रीब्यूशन जो है रिलेट होता है जो कि वीक हो और जियोलॉजिकली इनस्टेबल हो, ठीक है।
होप आपको सेशन समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करिए और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.